आपको दादें उत्तर प्रदेश में बारिश को लेकर अलाट जारी कर दिया गया है। आपको दादें उत्तर प्रदेश में बारिश को लेकर अलाट जारी किया है। जाने के कारण उत्तर प्रदेश के आगरा मत्रा जले के कोचलाकों में बाल का खत्रा पड़ गया है। जाई विवाग की टीमों को यहां पहले से ही तैनाती कर दी गई है। बहीं आपको दादें की भारी बारिश के कारण चंबल नदी का जले स्तर भी बढ़ गया है। इस कारण राजिस्तान और मत्रदेश में भी बाल का खत्रा पैदा हो गया है। इसी वीच मौसम को लेकर एक और बड़ी ख़बर आरी कि मौसम विवाग का एक अनुमान है कि पिछले महीने हुई बारिश की कमी इस महीने पूरी हो जाएगी। लखनाउ समयत राजि के कईसों में आपको उताने आज सुभई से मौसम सुहाना हो गया है। मौसम वैग्यानिकों ने आपको उताने कल से उतरपतर के कई जिलों में भारी वारिस का अलड़ जारी किया है। इस दवरान तेज हवाय चलती रहेंगी और ताफमान में भी गिराव अटाएगी। वीडियो के अंत में आपको ये भी बता दें कि आचारी नेरेद नेरेब किरसी विस्वध्याले कुमार गंज आयुद्या के मौसम विग्यानिक बरेष्ट बैग्यानिक डाक्टर आमिनित महमरनाथ मिस्र ने ये भी बताया है कि अगले साथ दिनों तक मानसून अच्छा र उलाके में कम हवा के दबाव के छेत्र और इसके आसपास के इलाखों में एलाकों में केंदर चक्रवाती दबाव की बजय से आपको दाने एक दो दिन तक राज्यकी के अलग अलग इस्टों में बारिष का सिल्सला जारी रहने का नुमान है मौसम बिबाग नियां आज को पूरी यूपी में मौसम पर सावन का असर साब साब देखा जा सकता है आपको दादें पिछले दो दिनों से रुक रुक कर हो रही बुंदाबांदी के बीच रिमजिम फ्वार ने सावन महीने का आईसास करा दिया है लेकिन खेटी वाली के लिए किसानों को जमाजम बारिज इधाली में विक्सित हो रहा है इसके असर से आपको दादें कल तक उत्तरप्रदेश में भारी वारिस के आसार है मौसम विभाग आई-मडी के मताबक अगले चोबस घंटों के दोरान देश के कई इसों में भारी वारिस होनी की संबाबना है